हरिओम प्यारे दर्शकों, प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस रूप चैनल पर। लोहड़ी 2024 तेरह या चौदह जनवरी कब है लोहड़ी? नोट करें शुभ तिथि, मुहूर्त एवं धार्मिक महत्व। हर वर्ष जनवरी माह में लोहड़ी का त्यौहार हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। सिख समुदाय के लिए दिन विशेष होता है। नवीन अन्न के तैयार होने की खुशी में यह पर्व मनाया जाता है। लोहड़ी की संध्या पर आग का अलाव लगाया जाता है। इस अलाव के चारों ओर लोग एकत्र रहते हैं और बारी बारी से अग्नि में गेहूं की बालियां, रेवड़ी, मूंगफली, खील, चिक्की, गुड़ से निर्मित चीज़ें अर्पित करते हैं। इस समय लोग भांगड़ा और गिद्धा नृत्य करके उत्सव मनाते हैं। महिलाएं लोकगीत गाती हैं। इस पर्व को सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने से एक दिन पूर्व मनाया जाता है। अतः लोग साल 2024 में लोहड़ी तिथि को लेकर दुविधा में हैं। आइए लोहड़ी की सही तिथि, मुहूर्त और महत्व जानते हैं। तो सूर्य राशि परिवर्तन, ज्योतिषियों की माने तो सूर्यदेव 15 जनवरी को देर रात दो बजकर तैंतालीस मिनट पर धनु राशि निकलकर मकर राशि में प्रवेश करेंगे। सनातन धर्म में उदय तिथि मान है और आसान शब्दों में कहें सूर्योदय से तिथि की गणना होती है। अतः साल 2024 में 15 जनवरी को मकर संक्रांति है और 14 जनवरी को लोहड़ी का त्यौहार भी मना सकते हैं। आइए जानते हैं शुभ मुहूर्त के बारे में। ज्योतिषियों की माने तो मकर संक्रांति तिथि से एक दिन पहले लोहड़ी पर्व मनाया जाता है। सूर्यदेव 15 जनवरी को मकर राशि में प्रवेश करेंगे अतः साल 2024 में लोहड़ी 13 जनवरी के बदले 14 जनवरी को है। लोहड़ी के दिन संक्रांति तिथि संध्या काल आठ बजकर सत्तावन मिनट पर है। आइए जानते हैं धार्मिक महत्व। सनातन धर्म में लोहड़ी पर्व का विशेष महत्व है। धार्मिक मान्यता है कि लोहड़ी के दिन अग्निदेव की पूजा करने से घर में सुख, समृद्धि, शांति और खुशहाली आती है। साथ ही जीवन में व्याप्त सभी प्रकार के दुख और संकट दूर हो जाते हैं। अतः लोहड़ी का त्यौहार धूमधाम से मनाया जाता है। धर्म शास्त्रों में भी अग्निदेव की पूजा करने का विधान है।